सोमवार को भंडारा पुलिस ने सीने स्टाइल से पीछा कर गांजे से लदे एक चार पहिया वाहन को रोका। वाहन की जांच करने कर पुलिस भी आश्चर्य में पड़ गई। इसमें करीब 632 किलो तीन ग्राम गांजा पाया गया। पुलिस ने वाहन सहित अड़सठ लाख उनचालीस हजार एक सौ नब्बे रुपए का माल जब्त किया।
यह कार्रवाई यातायात नियंत्रण शाखा ने भंडारा तहसील के मुजबी गांव के समीप की। प्राप्त जानकारी के अनुसार ओडिशा में बड़े पैमाने पर गांजे की खेती की जाती है। ओडिशा से बोलेरा पिकअप वाहन भंडारा मार्ग नागपुर की ओर जा रही थी। इसी दौरान यातायात नियंत्रण शाखा के पुलिस निरीक्षक शिवाजी कदम टीम के साथ गश्त पर थे। सुबह के दौरान यातायात नियंत्रण शाखा की टीम बेला गांव के समीप रहते यह बोलेरा पिकअप वाहन संदेहास्पद स्थिति में तेज गति से जा रही थी। यातायात नियंत्रण शाखा के पुलिस निरीक्षक शिवाजी कदम ने वाहन की जांच करने पर उसमें गांजा होने का ध्यान में आया। इसकी जानकारी उन्होंने जिला पुलिस अधीक्षक सहित वरिष्ठ अधिकारियों को दी। पुलिस निरीक्षक जयवंत चौहान, सुभाष बारसे टीम के साथ घटनास्थल पर पहुंची। पुलिस ने वाहन कब्जे में लेकर भंडारा थाना में ले गए। इस वाहन में सत्रह बोरियों में अंदाजन 632 किलो और तीन ग्राम गांजा होने की जानकारी प्राप्त हुई। इस प्रकरण में पुलिस ने मामला दर्ज किया और आगे की जांच शुरू की है। माना जा रहा है यह गांजा नागपुर लाया जा रहा था। नागपुर से इसे अन्य स्थानों पर भेजे जाने का भी पता चला है।